दोस्तों आज हम बात करेंगे पतंजिली एरवेद के निट्रिला विटामिन D2 के सप्लिमेंट के बारे में जो कि आपके सरीर में विटामिन D की कमी को पूरा करने का काम करता है तो इसके फायदों से लेकर आपको इसे कैसे यूस करना है इसका प्राईज, इसके इंग्रिडियन्स, साडी फेट, सावधानिया, सारी जानकारी इस विडियो में दूँगा तो इसलिए इस वीडियो को आपको पूरा देखना है देखिए अगर सबसे पहले बात करें इसके प्राइस की तो इसका प्राइस 250 रुपए है जिसमें आपको 60 टेबलेट है वो देखने को मिलती है और देखिए ये जो टेबलेट होती है ये चोएबल टैब्रिट होती है जिने आपको चबा कर खानी है और देखे ये आपको बड़िया वेनिला फ्लेवर में मिलती है दोस्तो इसे आप जो भी पताँजली के स्टोर होते हैं वहाँ से आप इसे खरी सकते हो या फिर मैं नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ओनलाइन लिंक दे दूँगा जिसके जरीए आप इसे घर बैटे बैटे भी मगा सकते हैं तो देखिए अब मैं आपको इसके फाइदे बताऊँ उससे पहले मैं आपको ये बता दूँ कि जो नुट्रिला विटामिन डी टू के है ये 100% वेजिटेरियन है नेचरुल है और इसमें कोई भी हामफुल केमिकल है वो यूज नहीं हुआ है यानि कि सबी लोग इसे ले स तो चलिए फिर अब बात करते हैं इसके फाइदों के बारे में तो देखिए जैसा कि इसका नाम है विटामिन डी टू के दोस्तो देखिए विटामिन डी सरीर के लिए एक जरूरी पोशक तत्व है देखिए ये आपकी हड्डियों को जो है वो मजबूत करता है और दातों पुर्ड बनाई रखने के लिए केलशयम का सेवन जरूरी है लेकिन देखिये केलशयम सरीर में तब तक एब्जॉर्ब नहीं होता जब तक सरीर में विटामिन D ना हूँ। तो इसलिए विटामिन D का हमारे सरीर में एक एहम रोल होता है। देखे अगर आपको जोइंट स्पेन यानी जोडों में दर्द होता है, खास करके आप घुटनों में दर्द महसूस करते हैं, या फिर सरीर के अंदर आपको बोन पेन यानी हड्डियों में आप दर्द महसूस करते हैं, या फिर मान स्पेसियों में आपको दर्द मैसूस होना या फिर अक्सर आपके पीठ में दर्द रहता है तो हो सकता है कि आपके सरीर में विटामिन D की कमी हो तो उस कंडिशन में ये नूट्रिला विटामिन D2 के आपके फाइदे मन साबित हो सकता है और देखे अगर आपको fracture हो जाता है हड्डियां तूट जाती है या फिर इसके अलावा अगर आपको arthritis है गठिया की समझ्या है तो उस condition में भी आप इसे ले सकते हैं आपको काफी बढ़िया फाइदा जो है वो देखने को मिलेगा दोस्तो इसके अलावा ये आपके immunity बढ़ाने में भी मदद करता है जिससे सरीर कई तरह की बीमारियों से बचे रहता है तो इस प्रकार से देखा आपने कि इसके कितने सारे फाइदे हैं दोस्तो अगर बात करें कि आपको इसे कैसे लेना होता है तो देखिये इसके आपको per day एक tablet लेने की सलाय वो दी जाती है और देखिये इसे आप पूरे दिन में किसी भी समय ले सकते हैं और देखिये जैसा कि मैंने आपको सुरू में ही बताया कि एक चुएबल टेब्रेट है आपको चबा कर खानी है दोस्तो इसे मिल फिमिल कोई भी ले सकता है लेकिन जो महला प्रेगनेंट है वे इसे ना ले बिना डोक्टर की सला किये बिना दोस्तो अगर बात करें इसके side effect की तो इसका कुछ भी side effect नहीं है लेकिन देखिये अगर आपको kidney से सम्मंदित कोई समच्चा है तो आप इसे लेने से पहले डोक्टर से जरूर सला लें तो दोस्तो ये थी निट्रिला विटामिन D2 के बारे में कुछ महत्पूर भरी जानकारी देखिये अगर फिर भी कोई question आपके मन में चल रहा हो इस निट्रिला विटामिन D2 को लेकर तो आप मुझे comments के दोरा भी पूछ सकते हैं अगर वीडियो पसंद आई हो तो like जरूर करें और अगर आप इस चैनल पर नए है तो इस चैनल को आप subscribe भी जरूर करें ताकि मेरे आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुचे मैंनी मी जितेज and thank you so much for watching